तो Zomato के शेयर में अभी फ़िलहाल करीब साढ़े चार परसेंट की तेज़ी देखने को मिल रही है दोस्तों। स्टॉक वन फोर्टी सेवन रुपीज़ के आसपास काम कर रहा है। यहाँ से अगर थोड़ी सी और तेज़ी बढ़ती है स्टॉक में तो स्टॉक आपका जो कि एक इंपॉर्टेंट लेवल है एक सौ पचास रुपये, एक सौ पचास रुपये के आसपास आ जाएगा स्टॉक दोस्तों। अभी कंपनी अगर हम रिजल्ट्स की बात करें तो कंपनी के अभी Q2 results आए थे रिसेंटली, तो उसमें कंपनी ने करीब दोस्तों एक हज़ार चौबीस करोड़ की सेल्स दिखाई थी। हाँ दोस्तों, एक हज़ार चौबीस करोड़ की सेल्स, एक बहुत ही अच्छी ग्रोथ दिखाई थी कंपनी ने, करीब बीस परसेंट की ग्रोथ दिखाई थी अगर हम क्वार्टर ऑन क्वार्टर कंपेयर करें। और अगर हम ईयर ऑन ईयर की कंपेयर की बात करें दोस्तों तो करीब सौ परसेंट से भी ज़्यादा ग्रोथ देखने को मिली थी इस क्वार्टर में। अगर हम पिछले साल के इसी क्वार्टर की बात करें तो हर साल कम से कम जो Zomato का रेवेन्यू है दोस्तों वो आपका सौ परसेंट से ज़्यादा बढ़ रहा है और quarter on quarter company twenty percent से ज़्यादा की ग्रोथ मेंटेन कर रही है, जो कि एक बहुत ही अट्रैक्टिव ग्रोथ लगती है। कंपनी का लॉस बढ़ता हुआ आया था दोस्तों करीब चार सौ तीस करोड़ रुपए का, जो कि थोड़ा सा ज़्यादा हो गया था। और जो कंपनी ने रीजंस बताए हैं इस चीज़ का कि लॉस क्यों बढ़ा है हमारा दोस्तों, तो कंपनी ने कहा है कि जो फ्यूल प्राइसेस बढ़ रहे हैं दोस्तों, फ्यूल प्राइसेस बहुत ज़्यादा बढ़ चुके हैं, जिसकी वजह से उनके जो डिलीवरी कॉस्ट होती है वो बढ़ रही है। और दोस्तों ब्रांडिंग, आपके एडवर्टाइजमेंट जो खर्चे होते हैं उस पर भी कंपनी ने बहुत ज़्यादा खर्च किया था, जिसकी वजह से जो ये कॉस्ट है आपको बढ़ती हुई दिखाई दी। तो कंपनी ने ये दो मेन चीज़ें बताई हैं। एक और रीज़न दिया था दोस्तों आपका, कंपनी ने कहा था कि हमारा जो हम नए नए सिटीज़ में एंटर कर रहे हैं तो उनकी वजह से जो इनिशियल कॉस्ट आ रही है वो ज़्यादा आ रही है और वहाँ से रेवेन्यू इतना अभी बढ़िया नहीं आ रहा है, तो उसकी वजह से भी कॉस्ट बढ़ते हुए दिखी थी कंपनी की दोस्तों, अगर हम रेवेन्यू के ग्रोथ के कंपैरिजन में देखें तो। तो दोस्तों वैसे अगर वैल्यूएशंस की बात करें एक बार तो कंपनी के वैल्यूएशंस करीब एक लाख करोड़ रुपए की, एक लाख करोड़ की मार्केट कैप है कंपनी की, जो कि एक बहुत ही बड़ी मार्केट कैप है। कंपनी फ़िलहाल अभी लॉस मेकिंग है, जिसकी वजह से जो ये कंपनी का प्राइस है, शेयर प्राइस है वन फोर्टी सेवन अगर वन फिफ्टी, ये काफ़ी महंगा लगता है। लेकिन दोस्तों जो कंपनी की मुझे एक बहुत ही पर्सनली जो बहुत ही बढ़िया चीज़ लगती है वो है कि कंपनी की ग्रोथ जो है कंपनी मेंटेन करके चल रही है। ऐसा नहीं कि बीच में बार बार ग्रोथ छोड़ रही हो कंपनी, अचीव ना कर पा रही हो। क्वार्टर ऑन क्वार्टर दोस्तों अभी फ़िलहाल कंपनी बीस परसेंट प्लस ग्रोथ मेंटेन करके चल रही है, जो कि एक बहुत ही अट्रैक्टिव ग्रोथ रेट है दोस्तों। तो इस हिसाब से स्टॉक लगता तो काफ़ी जो कंपनी है वो लगती तो बढ़िया है, लेकिन हाँ ये है कि स्टॉक अभी भी दोस्तों थोड़ा सा महंगा दिखता है मुझे। अगर लॉस कम हो रहा होता कंपनी का तो वो एक बढ़िया चीज़ हो जाती, लेकिन फ़िलहाल लॉस आपका कम नहीं हो रहा है। रेवेन्यू ग्रोथ बहुत ही बढ़िया आ रही है, लेकिन वैल्यूएशंस अभी भी महंगे दिखते हैं दोस्तों। तो दोस्तों अपनी कंपनी ने जो क्वार्टरली रिजल्ट्स पेश किए थे उसमें कंपनी ने अनाउंस किया था कि जो शिप रॉकेट है दोस्तों, जो कि हमने बात करी थी पिछली वीडियो में, कंपनी उसमें इन्वेस्ट कर सकती है।
कंपनी ने उसमें कुछ मिलियन डॉलर, शायद 75 मिलियन डॉलर के आसपास इन्वेस्ट करने वाली है दोस्तों, जो कि आपकी अमाउंट पाँच सौ, साढ़े पाँच सौ करोड़ रुपए के आसपास बनती है। तो कंपनी का टारगेट है कि जो भी हमारे आसपास रिलेटेड कंपनियां हैं, जैसे वो तो फूड डिलीवरी बिजनेस में जो भी लिंक्ड बिजनेस हैं, कंपनी का प्लान है कि उसमें हम इन्वेस्टमेंट करके रखें ताकि आने वाले समय में हम इस, हमें इससे फ़ायदा मिल सके। ये सब चीज़ें मैं आपको बता रहा हूँ जो कि कंपनी के रिजल्ट्स आए थे अभी, वहाँ से जो अपडेट्स निकल के आए थे दोस्तों। और दोस्तों हमने एक और चीज़ के बारे में डिस्कस किया था पिछली वीडियो में कि कंपनी का जो शेयर है वो इंक्लूड हो सकता है MSCI इंडेक्स में। अब MSCI इंडेक्स में से अगर इंक्लूड होता है तो फ़ायदा क्या होगा? MSCI इंडेक्स को बहुत सारे इन्वेस्टर्स जो फॉरेन इन्वेस्टर्स हैं वो फॉलो करते हैं। तो अगर MSCI इंडेक्स में Zomato के शेयर को इंक्लूड किया जाता है तो जो फॉरेन इन्वेस्टर्स हैं उनको भी शेयर परचेज करना पड़ेगा Zomato का, उनको भी अपने पोर्टफोलियो में इंक्लूड करना होगा, क्योंकि वो बिल्कुल एग्जैक्ट कॉपी करके चलते हैं MSCI इंडेक्स को। तो जो अभी लेट अपडेट आया था MSCI के थ्रू, वहाँ पे उसको Zomato को अपडेट कर, वो ऐड कर लिया गया है। और दोस्तों जो एडलवाइज की रिपोर्ट है उसके हिसाब से करीब अब यहाँ से 160 मिलियन डॉलर के आसपास का निवेश देखने को मिल सकता है Zomato के शेयर्स में। यानी जो भी फॉरेन फंड्स हैं वो Zomato के करीब 160 मिलियन डॉलर के शेयर्स खरीद सकते हैं। 160 मिलियन डॉलर की इन्वेस्टमेंट आ सकती है Zomato के शेयर्स में, जो कि आपकी दोस्तों अगर हम बात करें इंडियन रुपीज़ में तो आपकी वो 1200 करोड़ रुपए बन जाती है। एक बढ़िया अमाउंट आने वाली है दोस्तों। इससे जो हमने पिछली वीडियो में डिटेल में डिस्कस किया था कि अगर, अगर कोई शेयर जो ओनर है, शेयर होल्डर है, या तो उसे एक बढ़िया एग्जिट देखने को मिलेगी, यहाँ से वो एग्जिट ले पाएगा क्योंकि 1200 करोड़ रुपए की इन्वेस्टमेंट आएगी Zomato के शेयर्स में, या आपका अगर कोई एग्जिट लेता ही नहीं है तो जो भी फॉरेन इन्वेस्टर्स को परचेज़ करना पड़ेगा शेयर्स, जिनको भी इन्वेस्टर्स को परचेज़ करना पड़ेगा जो भी MSCI इंडेक्स को फॉलो करते हैं, उनको ओपन मार्केट में से Zomato के शेयर्स परचेज़ करने पड़ेंगे, जिसकी वजह से Zomato के शेयर में एक बढ़िया तेज़ी देखने को मिल सकती है। स्टॉक यहाँ से अच्छा खासा बढ़ सकता है। और दोस्तों एक ये रीज़न हो सकता है कि Zomato के शेयर में आपको तेज़ी क्यों देखने को मिल रही है। एक दोस्तों एक और मैं बात आपके साथ डिस्कस करना चाहूँगा। वैल्यूएशंस वैसे महंगे लगते हैं दोस्तों अभी भी Zomato के शेयर में, ग्रोथ बहुत ही बढ़िया दिखा रही है कंपनी, जो कि सही में अट्रैक्टिव लगती है बहुत ही बढ़िया, लेकिन वैल्यूएशंस महंगे लगते हैं अभी भी। लेकिन एक चीज़ है जो मैंने अभी रिसेंटली वो पढ़ी थी, एक PMS मैनेजर है, पोर्टफोलियो मैनेजमेंट सर्विस जो प्रोवाइड करते हैं, जो मैनेज करते हैं उसको, उन्होंने एक बात शेयर करी थी दोस्तों, जो भी आपकी टेक कंपनी है, जैसे आपकी गूगल हो गई, आपकी फेसबुक हो गई, या जो भी ऐसी टेक कंपनी है, जब वो अपने काफ़ी छोटी स्टेज में थी और जब वो यूएस में लिस्टेड हुई थी तो उनके जो वैल्यूएशंस थे वो भी महंगे पे लिस्ट हुए थे। और जब सभी इन्वेस्टर्स का मानना था कि भाई इन कम, ये कंपनियां क्या कर पाएंगी, इतनी महंगी कंपनियां, इनका कोई फ्यूचर नहीं है, इनको अवॉइड करना चाहिए। लेकिन दोस्तों आज जो यूएस में यूएस मार्केट फेमस, पूरे वर्ल्ड वाइड फेमस है इसलिए क्योंकि गूगल आपके शेयर्स सिर्फ यूएस में लिस्टेड है, आपके फेसबुक के शेयर्स, एप्पल के शेयर्स, ये ऐसी जो भी कंपनी है टेक्नोलॉजी दोस्तों रिलेटेड, उन सब के शेयर्स गूगल में लिस्टेड है और आज बहुत तगड़ा प्रॉफिट कमा रही है वो सभी कंपनियां। तो जब वो लिस्ट हुए थे स्टॉक मार्केट में यूएस के, तो जब उनके वैल्यूएशंस बहुत महंगे लगते थे, ऐसा लगता था ये सिर्फ बूम है, एक बबल है जो कि बस्ट हो सकता है कभी भी, लेकिन वो बस्ट हुआ नहीं और आपका शेयर आज इतने ऊपर है, कंपनियां सारा ही सब प्रॉफिट बढ़िया कमा रही हैं। तो ऐसा नहीं है कि जो भी इंटरनेट कंपनियां, जैसे आपकी Zomato हो गई, उसके वैल्यूएशंस अभी बहुत ज़्यादा महंगे हैं तो आपको बिल्कुल लॉन्ग टर्म के लिए अवॉइड करना चाहिए, या स्टॉक बिल्कुल बेकार है, ख़रीदा नहीं जा सकता है, स्टॉक बिल्कुल डिज़र्व नहीं करता कि आपके पोर्टफोलियो में जगह बनाए, ऐसा नहीं है। जो कि उन्होंने बात शेयर करी थी, मुझे कहीं ना कहीं ऐसा लगा कि काफ़ी अच्छी बात है, काफ़ी सही बात है और ये चीज़ है वैलिड कि हाँ, ऐसा नहीं है सारी इंटरनेट कंपनियां बेकार हैं, लेकिन कुछ इंटरनेट कंपनियां जो जिनमें लगता है फ्यूचर, जिनमें लगता है कि भाई कंपनियां आगे चल के प्रॉफिट निकाल सकती हैं, वो बहुत ही बढ़िया अभी भी यहाँ से रिटर्न दे सकती हैं लॉन्ग टर्म में दोस्तों। तो ये चीज़ मैं आपके साथ शेयर करना चाह रहा था। ऐसा नहीं है कि जो वैल्यूएशन, जैसे हमें आज Zomato के वैल्यूएशंस महंगे दिख रहे हैं, 1 लाख करोड़ की मार्केट कैप है, तो ऐसा नहीं है कि लॉन्ग टर्म में भी दोस्तों ये वैल्यूएशंस महंगे रहे। अगर Zomato जो भी हमने जैसे बात करी 20% का दोस्तों quarter on quarter growth maintain करके चल रही है, और ईयर ऑन ईयर की बात करें दोस्तों तो 100% तक की ग्रोथ मेंटेन करके चल रही है Zomato, जो कि सब बढ़िया ग्रोथ रेट है। तो अगर Zomato इसी ग्रोथ रेट्स को मेंटेन करके चलती रहती है और जो लॉस है अभी वो धीरे धीरे कम होता चला जाता है, प्रॉफिट बढ़ता चला जाता है, तो लॉन्ग टर्म में दोस्तों यहाँ से Zomato का शेयर एक बढ़िया तेज़ी देख सकता है। लेकिन जैसे मैंने बात करी, यहाँ से ग्रोथ मेंटेन करना, ग्रोथ बनाए रखना इंपॉर्टेंट रहेगा Zomato के शेयर के लिए। लेकिन हाँ, शॉर्ट टर्म को दोस्तों कंसिडर करते हुए, नियर टर्म को कंसिडर करते हुए तो वैल्यूएशंस महंगे लगते हैं। अब स्टॉक के बारे में बात करें दोस्तों, स्टॉक यहाँ से कैसा दिखता है, तो जैसा हमने पिछली काफ़ी वीडियोस में डिस्कस किया दोस्तों, 150 रुपये का जो स्तर है वो एक इंपॉर्टेंट लेवल है। वहाँ पे स्टॉक लगता है कि एक बढ़िया बहुत ज़्यादा सेलिंग प्रेशर देख सकता है अगर स्टॉक 150 रुपये के आसपास आता है। दोस्तों जैसा मैं आपको चार्ट में दिखाता हूँ एक बार, काफ़ी बार स्टॉक आया 150 रुपये के आसपास, लेकिन वहाँ से सेलिंग प्रेशर देख लेता है, उसके ऊपर नहीं जा पाता है। जैसा आप देख सकते हैं दोस्तों, स्टॉक 150 रुपये के आसपास आया है 2-3 बार, लेकिन दोस्तों स्टॉक 150 रुपये के ऊपर नहीं जा पाता है और फिलहाल फिर से स्टॉक आपका 150 रुपये के आसपास आने वाला है। तो 150 रुपये का स्तर एक बहुत इंपॉर्टेंट स्तर होने वाला है। यहाँ पे अगर आपका व्यू शॉर्ट टर्म है, नियर टर्म, मतलब ज़्यादा कुछ महीने का ही व्यू है आपका, तो एक सौ पचास रुपये का स्तर, और अगर आप प्रॉफिट में हैं और आपका व्यू शॉर्ट टर्म ही है, कुछ महीनों का ही व्यू है, तो एक सौ पचास रुपये का स्तर ऐसा है कि जहाँ पे आप अपना प्रॉफिट बुक कर सकते हैं अच्छी खासी अमाउंट में। एक सौ पचास रुपये का स्तर पे प्रॉफिट बड़ी सही अमाउंट में बुक किया जा सकता है, एक बढ़िया स्तर होगा प्रॉफिट बुकिंग के लिए एक सौ पचास रुपये का स्तर दोस्तों। लेकिन ऐसा नहीं है कि स्टॉक आपका एक सौ पचास रुपये के ऊपर नहीं जा सकता है दोस्तों। अगर स्टॉक में तेज़ी बनी रहती है, जैसे मैंने आपसे बात करी अभी, यहाँ पे अभी बारह सौ करोड़ रुपए इन्वेस्टमेंट आएगी जोमेटो के शेयर्स में, और अगर कोई शेयर्स देता ही नहीं है जो कि इन्वेस्टमेंट आएगी, जो भी फंड मैनेजर्स खरीदेंगे बारह सौ करोड़ रुपए के शेयर्स, उनको कोई शेयर्स देता ही नहीं है, तो उनको सिंपली ओपन मार्केट से परचेस करना पड़ेगा। और ओपन मार्केट से शेयर्स अगर उनको मिलेंगे, वो शेयर्स परचेस करेंगे तो शेयर में एक बढ़िया तेज़ी देखने को मिल सकती है, जिसमें एक बार के लिए हो सकता है कि स्टॉक एक सौ पचास रुपये के ऊपर आ जाए। ये थोड़े दिनों में पता चलेगा कि कैसा क्या होता है, लेकिन चांस रहेगा दोस्तों। तो ऐसा नहीं है स्टॉक आपका एक सौ पचास रुपये के ऊपर नहीं जा सकता है, स्टॉक एक सौ पचास रुपये के ऊपर भी जा सकता है। तो कोई भी आप अगर डिसीजन लेते हैं तो इस चीज़ को कंसिडर करते हुए ही लेना, वरना लॉन्ग टर्म की बात करें तो जैसे मैंने बताया दोस्तों, ऐसा नहीं है वैल्यूएशंस महंगे हैं और कंपनी लॉस मेकिंग है, लॉस बढ़ रहा है कंपनी का क्वार्टर ऑन क्वार्टर अभी, तो ऐसा नहीं है कि कंपनी लॉन्ग टर्म के लिए बहुत ही बेकार कंपनी है, कंपनी शेयर्स ओन करने ही नहीं चाहिए, इसको अवॉइड करें, ऐसा नहीं है। लॉन्ग टर्म में एक बढ़िया बैट हो सकता है जोमेटो का। जोमेटो अगर कंपनी ये जो ग्रोथ है अभी वो मेंटेन करके चलती रहती है। फिलहाल दोस्तों ये वीडियो ही तक थी। अगर कोई और अपडेट आता है तो उसके बारे में अगली वीडियो में ज़रूर डिस्कस करेंगे। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको अपडेट्स मिलते रहे। धन्यवाद।